नमस्कार दोस्तों, देखिए गर्मियाँ आ रही हैं, नींबू की शिकंजी किसको पसंद नहीं है? सभी को पसंद है और सभी को नींबू की शिकंजी पीने से एनर्जी मिलती है। नींबू काफ़ी महंगे हो जाते हैं तो इसलिए हमने एक इसका प्रीमिक्स बनाया है, जिसे हम स्टोर करके महीनों तक रख सकते हैं। इसे बच्चे भी बड़ी आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप इसे प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए इस प्रीमिक्स को हम बनाना शुरू करते हैं। देखिए इसके लिए मैंने चार नींबू लिए हैं। मैं चार नींबू से ये आपको बनाकर बता रही हूँ। सर्दियों में नींबू बहुत आते हैं और गर्मियों में नींबू काफ़ी महंगे हो जाते हैं। तो सर्दियों में ही इसको गर्मी आने से पहले ही बनाकर रख लें। ये बहुत जल्दी और बहुत आसानी से घर में ही बन जाता है। इसमें ना तो गैस जलाने की ज़रूरत होती है और ना ही इसे धूप में रखने की ज़रूरत होती है। इसको घर में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब देखिए, मैंने एक बाउल लिया है और नींबू निचोड़ने का जो होता है वो लिया है। इससे मैं सभी नींबुओं को निचोड़ लूँगी और इसका रस निकाल लूँगी इस बाउल में। अगर आपके पास ऐसा निचोड़ने का नहीं है तो कोई बात नहीं, आप हाथ से ही नींबुओं को निचोड़ लीजिए और इसका रस निकाल लेंगे। इन सभी नींबुओं का रस देखो मैंने निकाल लिया है। अब एक कोई कटोरी, कप या कुछ भी ले लें, उसमें ये पूरा अपना नींबू का रस डाल लें और इससे नाप लें कि हमारा नींबू का रस कितना है। मैंने इस कप में डाला है, ये कप आधा भरा है। इसको मैं एक थाली में डाल देती हूँ। इसमें कुछ नीचे बीजे आ गए हैं जिसे मैं अलग कर दूँगी और सारा रस इस, इसमें ही डाल दूँगी। इस रस को छानने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। इसमें मैंने डाल दिया है। अब इसी कप से मैं दो कप चीनी डालूँगी, मतलब जितना रस है हमारा उससे चार गुना इसमें चीनी डालेंगे और चीनी को हम हल्का सा हिलाएंगे। इसे हमें ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। ज़्यादा करेंगे तो चीनी हमारी इसके साथ घुल जाएगी। चीनी हमें घोलना नहीं है, सिर्फ इसके साथ हल्का सा मिक्स करनी है, जिससे चीनी के ऊपर नींबू का रस कोट हो जाए।
और इसको हम हल्के से हिलाकर पूरे प्लेट में पतला पतला फैला देंगे और इसको हवा में सूखने के लिए रख देंगे। इसे हमें धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर इसे हम धूप में रख देंगे तो चीनी मेल्ट हो जाएगी, इसलिए इसे हम छाए में ही सुखाएंगे या तो इसे पंखे की हवा में सुखाएं। छः से सात घंटे बाद देखिए मैंने इसको अलट-पलट एक बार कर दिया था। अब मैं इसे फिर से छः से सात घंटे बाद फिर से इसे निकाल रही हूँ। देखिए इस तरीके से मैंने इसे निकाल दिया है। नींबू का रस पूरा सूख गया है। अब इसको मैं फिर से इसमें फैला देती हूँ। जब तक कि चीनी हमारे अब अच्छे से नहीं सूख जाती तब तक हम इस प्रोसेस को करेंगे। दो से तीन दिन में चीनी आराम से सूख जाएगी। अब देखिए फिर से मैंने सुखाया और इसको इकट्ठा कर लिया। इस बार मेरी चीनी बिल्कुल सूख गई है। इस प्रकार से थोड़ी प्लेट में चिपक जाएगी तो इसको हम इकट्ठा कर लें। अब एक ग्राइंडर जार लेंगे। ग्राइंडर जार में इस चीनी को हम डाल देंगे और ढक्कन लगाकर इसको हम महीन ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसका पाउडर बिल्कुल वाइट बनकर तैयार हुआ है। कलर में कोई फ़र्क नहीं है। अभी देखिए इसको हम दिखा रहे हैं, बिल्कुल बारीक पिस गया है। ये हमारा प्रीमिक्स बनकर तैयार है। अब इसको हम एक सूखे एयर टाइट जार में स्टोर करेंगे। इसमें कभी भी गीली चम्मच ना डालें, वरना ये ख़राब हो जाएगा। इसको हमेशा सूखे स्थान पर रखें और एयर टाइट डब्बे का या बॉटल का इस्तेमाल करें। एक देखिए हमने गिलास लिया है, इसको बनाना बता रहे हैं। इसमें पानी डाल दिया है। अब ये हमारा जो प्रीमिक्स है, हम एक चम्मच लेंगे और इसमें डालकर इसको हम घोल देंगे। नींबू की शिकंजी बनकर तैयार है। इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है। इसको बच्चे भी आसानी से बना सकते हैं। इसमें हम चाहें तो अपने टेस्ट के लिए थोड़ा सा नमक डाल देंगे, जो भी आप डालना चाहें। इस प्रकार हमारी शिकंजी बनकर तैयार हो गई है। ये जो हमारा प्रीमिक्स बना है, इसको हमेशा सूखे स्थान पर रखें और एयर टाइट जार का इस्तेमाल करें।
ये प्रीमिक्स महीनों तक ख़राब नहीं होता है। इसको आप महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। सर्दियों में बना लीजिए और गर्मियों में इसका इस्तेमाल कीजिए। ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो इस तरीके से आप इसका प्रीमिक्स बनाकर ज़रूर रख लीजिए। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ आप इसे लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको डेली की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching.